दोस्तों, आज मैं आपको AutoCAD में दो सेटिंग बताने वाला हूँ। सबसे पहले जो ये रिबन आपको नज़र आ रही है, इसका कलर हमको चेंज करना है। तो कैसे करते हैं? सबसे पहले माउस का जो राइट वाला बटन है उस पर क्लिक करना है, फिर ऑप्शन पे आना है, सबसे नीचे ऑप्शन पे आके फिर डिस्प्ले में आना है। डिस्प्ले में आके दो विंडो पॉपअप होगी, window elements and display resolution. यहाँ पे कलर स्कीम में आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे एरो पे जाएंगे, यहाँ से दो कलर दिए हुए डार्क एंड लाइट। तो पहले से डार्क है, हम लाइट पे क्लिक करते हैं और देखते हैं रिबन का कलर कैसा हमको दिखता है। लाइट पे करके हमें अप्लाई पे क्लिक करना है, फिर उसके बाद बाद में ओके कर देना है। तो देखो रिबन का कलर कुछ ऐसा नज़र आएगा, वाइट वाइट सा हमको। दूसरी सेटिंग जो है वो crosshair और pickboxe का साइज़ हमको सेट करना है। देखिए यहाँ पे pickboxe का साइज़ बड़ा है और crosshair का साइज़ छोटा है इस कर्सर में। तो फिर राइट क्लिक माउस का बटन को दबाना है, फिर सीधे सबसे नीचे ऑप्शन में आना है। ऑप्शन में आके सिलेक्शन में आना है। सिलेक्शन में आके देखिए आप यहाँ पे सबसे फर्स्ट में pickboxe size लिखा हुआ है। यहाँ से हम अपने हिसाब से pickboxe का साइज़ सेट कर लेते हैं, थोड़ा कम करते हैं एंड अप्लाई पे क्लिक करते हैं। फिर उसके बाद डिस्प्ले में आना है। डिस्प्ले में आके crosshair का साइज़ यहाँ पे दिया हुआ है, ये देखिए छः दिया हुआ है पहला, यानी थोड़ा कम हो रहा है, तो हम इसको थोड़ा ज़्यादा करते हैं। हम इक्कीस करके देखते हैं, बीस करके देखते हैं, बीस पे करके हम अप्लाई करते हैं एंड ओके पे क्लिक करते हैं। अब देखते हैं कैसा नज़र आता है। ये देखिए crosshair और pickboxe का साइज़ चेंज हो चुका है। तो आप भी सिंपली ऐसे कर सकते हैं अगर आपको रिबन का साइज़ या crosshair का साइज़ सेट करना है, ठीक है।